नमस्कार दोस्तों, competition Community में आपका स्वागत है और competition Community के मेंस प्रोग्राम पर भारत का भूगोल विषय लेकर मैं हूं आपके साथ आकाश सिंह। आप लोगों को ज्ञात होगा कि ज्योग्राफी का विषय हमारे पेपर पाँच का भाग बनता है। अभी तक हमने जो भी चीज़ें इस वीडियो सीरीज में देखी हैं उस पर एक संक्षिप्त चर्चा करना मैं आवश्यक समझता हूं। हमने क्या देखा अभी तक, तो हमने एक बेसिक जानकारी देखी है, अभी तक मात्र बेसिक जानकारी देखी है इंडियन ज्योग्राफी की। बेसिक जानकारी मैंने इसे इसलिए कहा क्योंकि परीक्षा उपयोगी आप इसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस की नज़र से ना देखते हो, लेकिन फिर भी इस विषय को पढ़ने के लिए वो जानकारी आपके पास होनी बहुत ज़रूरी है। जैसे कि भारत की स्थिति, भारत का विस्तार, क्योंकि भारत की स्थिति और विस्तार के आधार पर ही किसी विशेष प्रकार की भौगोलिक परिस्थिति भारत पर बनने वाली है। फिर उसके बाद हमने जियोलॉजिकल टाइम स्केल का आधार लेकर भारत के भौतिक भागों के निर्माण की कहानी देखी। हमने देखा कि जब से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है तब से लेकर आज तक या नवीनतम काल तक कौन-कौन से काल पर किस-किस तरीके की भौगोलिक घटनाक्रम घटित हुए हैं, जिसके कारण से आज हमें वर्तमान का भारत देखने को मिलता है। हमने देखा कि सबसे पुराना भौतिक भाग भारत का बन जाता है प्रायद्वीपीय भारत, क्योंकि इसका निर्माण कहाँ हुआ था, तो इसका निर्माण हुआ था प्री कैम्ब्रियन या पेलियोजोइक एरा पर। फिर हमने देखा कि सबसे नवीनतम भूभाग कौन सा बन जाता है, तो हमने जाना कि उत्तर भारत का विशाल मैदान नवीनतम भूभाग बनता है, क्योंकि इसका निर्माण हमें सेनोजोइक एरा पर होते हुए देखता है। फिर उसके बाद हमने अरावली की कहानी देखी, हमने सतपुड़ा की कहानी देखी, हमने देखा कि किस प्रकार से भ्रंश घाटी के निर्माण से वहां पर वनस्पतियों के अवसादीकरण होने के कारण हमें छोटा नागपुर का पठार और कोयले के भंडार होने के पीछे का कारण समझ में आया। हमने देखा कि दक्कन ट्रैप या दक्कन का पठार किस समय या किस स्थिति पर दक्कन ट्रैप बना भारत के भूभाग पर। हमने देखा कि किस प्रकार से थार डेजर्ट बने। तो इन सारे चीज़ों के बारे में हमने एक संक्षिप्त चर्चा कर ली। अब आज के टॉपिक पर हम ज्योग्राफी की कोर शुरू करने वाले हैं। कोर मैंने इसलिए इसलिए कहा क्योंकि समझने के आधार पर, कंसेप्ट के आधार पर, एग्जाम पर पूछे गए प्रश्नों के आधार पर यह टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस टॉपिक से प्रश्न गारंटी करता हूं कि आएगा ही आएगा। साथ ही साथ आप लोगों को एक सुझाव मैं देता हूं कि आप जो भी इंस्ट्रक्शन मैं देता जाऊंगा उसे आप ब्लाइंडली फॉलो करते जाएंगे। अगर आप दिए गए इंस्ट्रक्शंस को बहुत ही बेहतरीन तरीके से फॉलो करते जाते हैं तो मैं गारंटी करता हूं कि भूगोल विषय आपका बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाएंगे आप अपने मेंस के एग्जाम पर। एक और ख़ास बात आप ध्यान पर रखेंगे कि जब भी आप ज्योग्राफी के वीडियो देखें तो अपने साथ एटलस जरूर रखिए। कौन सा एटलस आप साथ में रखेंगे, तो आप ये एटलस साथ में रखेंगे, ऑक्सफोर्ड की एटलस रखेंगे, ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट एटलस रखेंगे, क्योंकि इस वीडियो पर जितने भी इमेजेस यूज किए गए हैं उसमें बहुत बड़ा भाग इसी एटलस पर आधारित है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। और आज का टॉपिक आप हेडिंग पर देख रहे होंगे, हेडिंग लिखा हुआ है भारत का भौतिक विभाजन।
भारत का भूगोल पढ़ रहे हैं, भारत का भौतिक विभाजन अब पढ़ने वाले हैं। भौतिक विभाजन या फिजिकल डिवीजन। अब बात ये आती है कि फिजिकल डिवीजन ही हम पहले क्यों पढ़ रहे हैं। देखिए, हम फिजिकल डिवीजन को आसान शब्दों में अगर कह दें तो भारत के भूभाग पर जितने भी स्थल आकृतियां बनी हुई हैं, चाहे वो पठार हो, पर्वत हो, मैदान हो, तटीय मैदान हो, द्वीप समूह हो, इन सारे चीजों पर हम बात करने वाले हैं। क्योंकि जब हम स्थल आकृतियां समझ जाएंगे, जब हम स्थल आकृतियों को पहचानने लगेंगे, उसे विजुअलाइज करने लगेंगे, तब हम समझ पाएंगे कि यहाँ पर इस प्रकार के भूभाग पर कैसे नदियां बहती हैं। हम देखेंगे कि कैसे इस प्रकार के भूभाग पर मृदाएं निर्मित हो रही हैं। हम देखेंगे कि इस प्रकार के भूभाग पर कैसे जलवायु परिवर्तन अपना दिखा रहे हैं। तो भूभाग को पढ़ना मतलब कि ज्योग्राफी के अदर टॉपिक्स पर भी पकड़ मजबूत करना या फिर उन टॉपिक्स के लिए नींव तैयार करने के बराबर माना जा सकता है। इसलिए हमने सबसे पहले भारत के भौतिक विभाजन पर बात करने की सोची। अब जब हम भारत का भौतिक विभाजन कह देते हैं तब बात यह आती है कि भारत के भौतिक विभाजन को हम कितने आधारों पर विभाजित करके पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, भारत के भौतिक विभाजन को हम मुख्य रूप से अगर देखें तो पांच भागों में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला जो भाग होगा वो होगा उत्तर भारत का पर्वतीय क्षेत्र, भारत का उत्तर वाला हिस्सा और उसमें जो पर्वतीय क्षेत्र है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। आसान शब्दों में कह दूं तो हिमालय के बारे में पढ़ने वाले हैं। जो दूसरा भाग होगा वो होगा उत्तरी भारत का विशाल मैदान, तीसरा भाग होगा प्रायद्वीपीय भारत और चौथा भाग होगा तटीय मैदानी क्षेत्र और पांचवा होगा द्वीप समूह या फिर आइलैंड ग्रुप। तो चलिए इन पांच भागों को अगर भारत के इस फिजिकल मैप में हम समझने का प्रयास करें कि किन किन क्षेत्रों पर ये पांचों भाग फिट बैठते हैं, तो ये आपको सबसे ऊपर वाला जो भाग दिखेगा, ये सबसे ऊपर वाला भाग आप समझ जाइए कि ये है उत्तर भारत का पर्वतीय क्षेत्र। फिर उसके बाद थोड़े से दक्षिण पर जब हम आएंगे तब ये वाला जो भाग हमें देखने को मिलेगा, ये दिखेगा great plain of northern India या फिर उत्तर भारत का विशाल मैदान। उसके बाद आपको जो ये वाला भाग दिखेगा, एक ट्रायंगल शेप में जो भाग दिखेगा, ये तीसरा भाग बनेगा और तीसरा भाग अर्थात प्रायद्वीपीय भारत। उसके बाद हमें इन तटीय क्षेत्रों पर दो हिस्से देखने को मिलेंगे, इन्हें हम कह देंगे कोस्टल प्लेन या फिर तटीय मैदान। और उसके बाद ये हिस्सा आप देख रहे होंगे जिसे हम क्या कह दे रहे हैं, द्वीप समूह। तो पहला भाग कौन सा हो गया? तो पहला भाग हो गया उत्तर भारत का पर्वतीय क्षेत्र, दूसरा भाग हो गया उत्तर भारत का विशाल मैदान, तीसरा भाग हो गया प्रायद्वीपीय भारत और चौथा भाग हो गया तटीय क्षेत्र और पांचवा भाग हो गया आइलैंड ग्रुप। तो इस प्रकार से ये पांच भागों को हमने एक रफली तरीके से इसमें दिखाने का प्रयास किया है, लेकिन इसके साथ ही साथ डिटेल में भी हम जाएंगे, अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन यहां पर चल रहा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले उत्तर भारत का पर्वतीय क्षेत्र। उत्तर भारत का पर्वतीय क्षेत्र, ये रहा मानचित्र, यहां पर आपको दिख रहा होगा ये हमारा प्यारा भारत, और ये आपको जो हिस्से दिख रहे हैं ये क्या है? उत्तर भारत का विशाल पर्वतीय क्षेत्र। क्लियर है? इस पर्वतीय क्षेत्रों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। जब हम उत्तर भारत के पर्वतीय क्षेत्र कहते हैं तब हम उसे तीन भागों पर बांटते हैं, ट्रांस हिमालय, हिमालय और उत्तर पूर्वी पहाड़ियां। ट्रांस हिमालय सबसे उत्तरी वाला भाग होगा यहां पर, उसके बाद हिमालय वाला भाग दिखेगा आपको उसके दक्षिण पर, और जब हम उत्तर भारत पर चले आएंगे तब हमें उत्तर पूर्वी की पहाड़ियां देखने को मिलेंगी। तो इस प्रकार से हम इसे तीन हिस्सों पर बांटकर पढ़ने वाले हैं, उत्तर पर्वतीय क्षेत्र को, ट्रांस हिमालय, हिमालय और जो मैंने अंतिम कहा उत्तर पूर्वी पहाड़ी। लेकिन इन तीनों चीजों में से, इन तीनों भागों में से सबसे महत्वपूर्ण भाग बन जाता है हिमालय, क्योंकि अगर आप ट्रांस हिमालय भी समझने का प्रयास करें तो उसके लिए आपको हिमालय के कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। उत्तर पूर्वी पहाड़ी भी आप पढ़ेंगे तो भी उसके लिए हिमालय के कंसेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए। हम वीडियो के साथ साथ में क्वेश्चन भी सॉल्व करते चलेंगे, तो तैयार रहिएगा, पेन कॉपी लेकर अपने बौद्धिक चैतन्यता को उपस्थित रखिएगा। आप खुद भी उपस्थित रहेंगे, सिर्फ आपके भौतिक उपस्थिति की आवश्यकता नहीं है, आपके बौद्धिक उपस्थिति की भी आवश्यकता होगी, क्योंकि कंसेप्चुअल है, ज्योग्राफी है, थोड़ा कंसेप्ट आएगा, थोड़ा टेक्निकल टर्म्स आएंगे, कौन कौन से शब्दों को पकड़ना है, कौन कौन से शब्दों को पकड़कर अपने आंसर्स को खूबसूरत करना है, इन सारों चीज़ों पर आपकी पकड़ बहुत मजबूत होनी चाहिए, आपका ध्यान बहुत केंद्रित होना चाहिए। इसलिए आप लोगों से बार बार मैं सुझाव दे रहा हूं, आप लोगों से आग्रह कर रहा हूं कि आप कंसंट्रेटेड होकर ही बैठेंगे। अगर आप ऐसे कुछ बैठे हैं कि चलो अभी मैं <clears throat> खाना खाने से पहले 10 मिनट वीडियो देख लेता हूं फिर खाना खाऊंगा, तो मेरा आप लोगों से आग्रह है ऐसा मत करिए। जब आप लोगों का माइंड फ्रेश होगा, जब आप लोग पढ़ने के मूड से बैठे होंगे, तब आप ज्योग्राफी पढ़े, तब ज़्यादा लाभदायक होगा। वैसे तो सभी विषयों के लिए ये जो कंसेप्ट है फिट बैठता है कि जब माइंड फ्रेश रहे तभी बैठना है। अब एकदम ही अलाल ही हम हो जाएंगे कि हमारा माइंड कभी फ्री हो ही नहीं रहा है, तो फिर तो ये समस्या वाली बात है। लेकिन अगर आप मेंस की तैयारी करने यहाँ पर बैठे हैं, तैयार कर रहे हैं, मतलब आपने अपने जीवन में कुछ तो करने का ठाना है, और जब कुछ करने का ठाना है तो उस सोच को अब इम्प्लीमेंटेशन पर अगर आप लेकर नहीं आएंगे तो आपके सपने सपने ही रह जाएंगे। तो सपने और हकीकत में सिर्फ यही अंतर है कि सोच को इम्प्लीमेंटेशन तक लेकर आना है। तो इम्प्लीमेंटेशन तक आप लेकर आएंगे तब जाकर आपकी मेहनत और हमारी मेहनत दोनों सार्थक होगी, ऐसा मेरा उम्मीद है आप लोगों से। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिमालय सबसे पहले पढ़ेंगे। क्यों पढ़ेंगे? मैंने बता दिया कि ट्रांस हिमालय भी पढ़ना होगा, उत्तर पूर्वी पहाड़ियां भी पढ़नी होगी, तो भी हमको क्या करना होगा, हिमालय को समझना होगा पहले। अब हिमालय किस तरीके से पढ़ेंगे, तो ये जो यहां पर मैंने बाइफर्केशन किया है, इसको जो विभाजित किया है, ये प्रश्नों के आधार पर विभाजित किया है। जैसे जैसे ये विभाजन आपको देखने को मिल रहा है वैसे वैसे ही प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हिमालय में सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं विशेषताएं, हिमालय की विशेषता क्या है। जब भी हम हिमालय के बारे में चिंतन करते हैं, आंख मूंद कर उसके बारे में सोचते हैं, तो वो किस प्रकार से भिन्न लगता है, अन्य पर्वतों से कैसे वो अलग है, कौन सी ऐसी उसमें खास बात है जिससे वो दूसरों से अलग बन जाता है, ये उसकी क्या हो गई विशेषता। और जब हम विशेषता देखेंगे तब हम समझेंगे कि हिमालय में बहुत ही अनोखी विशेषताओं से भरपूर हमको ज्ञान मिल गया। अब इसके पीछे क्या कहानी हो सकती है, तो उसके बाद हम दूसरे टॉपिक पर आएंगे और दूसरा टॉपिक होगा उत्पत्ति एवं विकास, अर्थात हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई और हिमालय का विकास कैसे हुआ। फिर उसके बाद तीसरे हम बाइफर्केशन पर पहुंचेंगे और हिमालय के वर्गीकरण पर पहुंचेंगे कि हिमालय को अलग-अलग तरीके से जब हम वर्गीकृत करते हैं तो वो किस-किस आधार पर होंगे। तो सबसे पहले तो हम उत्तर से दक्षिण के आधार पर उसका वर्गीकरण करेंगे, कैटेगराइज करेंगे, और फिर उसके बाद हम देखेंगे पश्चिम से पूर्व का वर्गीकरण, अर्थात वेस्ट टू ईस्ट हिमालय के बीच का जो यहाँ पर कंसेप्ट बनता है उस पर हम बात करेंगे। तो इस आधार पर हम हिमालय कवर करने वाले हैं। फिर से एक बार बता दूं, पहले विशेषताएं देखेंगे, फिर उत्पत्ति एवं विकास देखेंगे, उसके बाद वर्गीकरण देखेंगे। वर्गीकरण कैसे, उत्तर से दक्षिण की ओर और पश्चिम से पूर्व की ओर। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले विशेषताओं की। तो विशेषताओं को देखने के लिए एक प्रश्न का सहारा लेते हैं। मान लेते हैं आपसे प्रश्न पूछा गया है मेंस के एग्जाम पर, आपसे ये सामने दिख रहा होगा कि हिमालय की विशेषताओं का वर्णन करें। अब देखिए, मैंने प्रश्न ही पहले क्यों आपके दिमाग में दाग दिया, क्योंकि हमारे पढ़ने की शैली अगर प्रश्न रूपी हो जाए तो बहुत ही लाभदायक होता है। हम किसी एक टॉपिक को जब पढ़ रहे होते हैं तब हम उसको पढ़ रहे होते हैं, समझ रहे होते हैं, और अगर हम उस पर किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे इसका विश्लेषण नहीं करते तो उतनी पकड़ मजबूत नहीं होती। तो अगर मैं एक प्रश्न किसी भी टॉपिक को पढ़ाने से पहले एक प्रश्न आपके सामने रख दूं कि बताओ उसकी विशेषता का वर्णन क्या है, इसकी विशेषता क्या है, तब आपकी जो पढ़ने की शैली हो जाएगी वो थोड़ी सी खोजी की तरह हो जाएगी, एक क्यूरियोसिटी डेवलप हो जाएगी। जब आप ये टॉपिक पढ़ रहे होंगे तब आप टॉपिक एक्चुअल में पढ़ नहीं रहे होंगे, आप उस प्रश्न का उत्तर खोज रहे होंगे। तो जब आप किसी चीज की खोज में होते हैं, किसी क्यूरियोसिटी को फुलफिल करने की तरफ आप आगे बढ़ रहे होते हैं, तो आपकी दिमाग में इन सारे चीजों की चिपकने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, रिटेंशन पावर बहुत ज्यादा हो जाता है। क्योंकि ये बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप मेंस का एग्जाम देने जाएंगे आपकी जो मनोदशा होगी, जो मानसिक स्थिति होगी, वो बहुत ही ज्यादा उस समय विचलित हो सकती है। जरूरी नहीं होगी, लेकिन ऐसी संभावना है कि बहुत ज्यादा हो सकती है, क्योंकि एक लंबे संघर्ष करने के बाद आप उस सीट पर बैठने वाले हैं जहां पर आप मेंस लिखने वाले हैं। इस समय पर आपके दिमाग पर ये सारी चीजें चिपकी हो, अर्थात रिटेन कर पाएं आप, ये बहुत ही जरूरी होती है। तो हमें सिर्फ पढ़ते पढ़ते ये भी सुनिश्चित करना है कि जो भी हम पढ़ रहे हैं वो हमारे दिमाग में चिपका हो। एक बार पढ़ने के बाद ही ये दिमाग में इस तरीके से स्पष्ट हो जाए कि कोई मुझे आधी नींद को भी, आधी रात को आधी नींद में भी उठाकर अगर कोई पूछे तो मैं फटाफट बता दूं, क्योंकि मेरे दिमाग में जो भी चीजें हों इतनी स्पष्ट हो कि मेरे जबान के माध्यम से वो सामने निकल कर चले आए और हाथों के माध्यम से ये पेपर में लिखा जाए। तो विशेषताओं का वर्णन करें, ऐसा प्रश्न आपके सामने आ चुका है।
अब सबसे पहले तो आप हिमालय की विशेषता जब आप बताएंगे तो सबसे पहले तो आपको विस्तार बताना चाहिए। जब भी हम भौगोलिक स्थिति के बारे में बात कर रहे होते हैं, किसी भी स्थल आकृति के बारे में बात कर रहे होते हैं, तो सबसे पहले पॉइंट क्या चाहिए इस आंसर में? विस्तार। देखिए, आंसर लिखने के साथ साथ भी यह भी इंपॉर्टेंट होता है कि आप किसी आंसर को किस तरीके से लिख रहे हैं, जिसे हम प्रेजेंटेशन का मॉडल कहते हैं। आप पैराग्राफ में लिख रहे हैं, आप पॉइंट में लिख रहे हैं, आप फ्लो डायग्राम बना रहे हैं, आप मैप बना रहे हैं, ये सारी चीजें प्रेजेंटेशन के अंतर्गत आती है। अब ज्योग्राफी का पेपर अगर आप लिख रहे हैं तो मैप बनाना है, डायग्राम बनाना है, ये तो बताने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन कैसा भी हो, आंसर कैसा भी हो, आपको डायग्राम बनाना है, चाहे वो कितना वाहियात ही क्यों ना हो, बनाना है मतलब बनाना है। प्रैक्टिस करते करते उस वाहियात मैप, उस वाहियात डायग्राम को आपको सुंदर बनाना है, ये अपने दिमाग में फिट करके बैठिए। उसके बाद किसी भी क्वेश्चन को देखकर आप ये समझिए कि इसे मैं ज्यादा प्रभावी तरीके से कैसे प्रेजेंट कर सकता हूं। किसी भी क्वेश्चन को देखकर ये बात डिसाइड की जाती है कि इसे पैराग्राफ में अच्छे से लिखा जा सकता है या पॉइंट वाइज लिखा जा सकता है या फिर पैराग्राफ और पॉइंट के दोनों के मिश्रण के साथ लिखा जा सकता है। अब अगर वर्णन कह दिया गया है तो वर्णन अगर आप पॉइंट के आधार पर देखेंगे तो जांचकर्ता के नजरिए से आप उस पेपर को देखिए जहां पर पॉइंट वाइज वर्णन लिखा गया है। जांचकर्ता यह देखेगा कि इस बंदे ने, इस छात्र ने कम से कम आठ पॉइंट लिखा है, मतलब आठ आधारों पर हिमालय की विशेषता को इसने सामने रख दिया है। अब अगर मैं इसी बात को पैराग्राफ पर अगर प्रेजेंट करता हूं तो जांचकर्ता को कितनी विशेषताओं के बारे में बात की गई है, कितनी विशेषताओं के बारे में बताया गया है, इसे पैराग्राफ में खोजना पड़ेगा। और जांचकर्ता को हम मेहनत नहीं करवाएंगे, उससे मेहनत नहीं करवाएंगे, अपने पेपर को बहुत ही ईजिली बनाएंगे, ऐसा बनाएंगे कि कोई भी देखे और आसानी से सारे पॉइंट को क्लियर कर ले। तो चलिए, विशेषता जब भी आप लिखें या फिर कोई भी बात, क्वेश्चन का आंसर जब आप लिखें और पॉइंट वाइज आप लिख रहे हो, तो अगली महत्वपूर्ण बात यह आती है प्रायोरिटी। आप जब कोई एक आंसर लिख रहे होते हैं तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात होनी चाहिए, सबसे बेसिक बात होनी चाहिए, सबसे फंडामेंटल बात होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोग अगर थोड़ा फ्लैशबैक पे जाते हैं, पांचवी छठवीं कक्षा पर आपसे महात्मा गांधी जी के बारे में निबंध पूछा गया है, तो आप पहले ये तो नहीं बताएंगे ना कि उन्होंने उनको उनकी मृत्यु कैसे हुई या नाथूराम गोडसे ने कब किस तरीके से उनकी हत्या कर दी थी। आप शुरुआत कहां से करते हैं? आप उनकी जीवनी की शुरुआत से करते हैं। आप पहले उनके जन्म के बारे में बता देंगे, उसके बाद आप जाएंगे कहां पर, मृत्यु की कहानी पर। उस जन्म से लेकर मृत्यु तक की कहानी आप बताते चलेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, मृत्यु वाली कहानी लिखकर एक अच्छे से सम्मानजनक कंक्लूजन के साथ, निष्कर्ष के साथ आप अपने हिस्से को समाप्त कर देंगे। तो ये क्या बात हुई कि आप कोई भी जब लेख लिखते हैं, कोई भी आंसर लिखते हैं, तो पॉइंट प्रायोरिटी पर होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट आखिरी में नहीं होनी चाहिए और नॉट इंपॉर्टेंट पॉइंट शुरुआत में नहीं होनी चाहिए।
तो बेसिक पॉइंट से आप इस क्वेश्चन की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले आप बताएंगे विस्तार के बारे में। विस्तार बताना है हिमालय का, तो चलिए हम इस क्वेश्चन का आंसर करते करते हम हिमालय के विस्तार तक बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं पश्चिम से पूर्व की ओर, हिंदू कुश से अराकान योमा पहाड़ी म्यांमार। देखिए, जब आप ये हिमालय देख रहे होंगे, यहां पर आपको हिमालय दिख रहा होगा, तो पश्चिम में हमें ये हिंदू कुश और पूर्व में म्यांमार में हमें यहां पर अराकान योमा पर्वत श्रेणी देखने को मिलेगा। अराकान योमा, आप एटलस साथ में लेकर बैठे होंगे ऐसा मैं उम्मीद कर रहा हूं। और यहां पर पश्चिम में आपने क्या देखा, हिंदू कुश। अब हिंदू कुश, काराकोरम, ये जो जॉइंट हमें देखने को मिलता है उसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पामीर नॉट या फिर पामिट गांठ, पामीर गांठ हम इसे कहते हैं। देखिए, हिंदू कुश और अराकान योमा क्या हो गई, हिमालय के पश्चिम से पूर्व की विस्तार हो गई। अब अगर मुझे विस्तार उत्तर से दक्षिण बताना होगा तो, तो हिमालय के उत्तर पर मुझे इतना बड़ा पठारी क्षेत्र दिख रहा है जिसे हम क्या कहते हैं, तिब्बत। और हिमालय के दक्षिण पर मुझे यहां पर क्या दिखेगा, मैदान। क्लियर है? तो ये हो गया हिमालय का विस्तार पश्चिम से पूर्व की ओर और उत्तर से दक्षिण की ओर। तो सबसे पहले हमने हिमालय के विस्तार को बता दिया। अब हिमालय के विस्तार को हमने ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी के आधार पे तो बता दिया, भौगोलिक या फिर भौतिक भाग के आधार पे तो बता दिया। अब इसकी लंबाई की बात करें तो पश्चिम से पूर्व तक अगर हम इसे देखें तो पश्चिम से पूर्व तक इसका विस्तार लगभग 2500 किलोमीटर तक देखने को मिलता है। कहां से कहां तक? पश्चिम से पूर्व तक हमें इसका विस्तार 2500 किलोमीटर तक देखने को मिलता है। लंबाई तो हमने देख ली कि पश्चिम से पूर्व तक 2500 किलोमीटर है। अब हम बात करते हैं इसकी चौड़ाई पर। तो चौड़ाई पर हम बात करें तो इसके लिए आप इसे दो हिस्सों पर बांट दें। तो पश्चिम में अगर आप इसकी चौड़ाई देखेंगे तो लगभग 500 किलोमीटर के आसपास की चौड़ाई देखने को मिलती है। लेकिन जब हम हिमालय के पूर्व की ओर बढ़ने लगते हैं तब हिमालय की जो चौड़ाई होती है वो संकीर्ण होने लगती है, नैरो होने लगती है। और जो पश्चिम में 500 किलोमीटर की चौड़ाई होती है वो पूर्व जाते तक लगभग 150 किलोमीटर की चौड़ाई में सीमित हो जाती है। ठीक है, क्लियर हुआ कि पश्चिम में 500 किलोमीटर की चौड़ाई देखने को मिलेगी हिमालय की, लेकिन पूर्व में हिमालय की चौड़ाई हमें कम देखने को मिलेगी, धीरे-धीरे कम हो जाती है, 150 किलोमीटर तक हो जाती है। अब जैसे ही मैंने आपको ये तथ्य बताया, आपके मन में एक अगला प्रश्न उठना चाहिए कि सर ऐसा क्यों?
ऐसा क्यों कि जब हम हिमालय को एक पूरी की पूरी हिमालय को एक पूरे के पूरे ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी को हम एक नाम से पढ़ रहे हैं, हिमालय के नाम से पढ़ रहे हैं, तब ऐसा क्या हो गया कि इसकी चौड़ाई में भिन्नता देखने को मिल गई। इसकी चौड़ाई पश्चिम में 500 किलोमीटर रह गई, लेकिन पूर्व में जाते जाते इसकी चौड़ाई क्या हो गई, कम हो गई। तो इसके पीछे तो कुछ कारण होगा तो जरूर। तो इसके पीछे के कारण के बारे में हम कब देखेंगे, जब हम देखेंगे हिमालय की उत्पत्ति और विकास की कहानी। इसी वीडियो पर हम उसको कवर करेंगे। तो जब उत्पत्ति और विकास पर हम आएंगे तब उस समय मैं आप लोगों को बता दूंगा कि ऐसा क्यों है कि हिमालय का पश्चिमी भाग अधिक चौड़ा है तुलनात्मक रूप से पूर्वी भाग से। चलिए आगे बढ़ते हैं। लंबाई और चौड़ाई की कहानी समाप्त करने के बाद जो चौथा हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने को मिलता है वो क्या है कि हिमालय एक नवीनतम और उच्चतम पर्वत श्रेणी का उदाहरण है। नवीनतम क्यों? नवीनतम इसलिए क्योंकि हिमालय का निर्माण कब हुआ, तो हिमालय का निर्माण हुआ है सेनोजोइक एरा पर। और सेनोजोइक एरा के किस पीरियड पर, तो टर्शरी या फिर आप इसे क्या कह सकते हैं, तृतीयक युग में हुआ है। ठीक है, अगर आप जियोलॉजिकल टाइम स्केल के आधार पर चले तो सबसे पुराना क्या था, आपने पिछले वीडियो पर देखा भी होगा, सबसे पुराना था प्री कैम्ब्रियन, फिर था पेलियोजोइक, फिर था मेसोजोइक और उसके बाद था सेनोजोइक। सेनोजोइक को हमने हिंदी में क्या कहा, नवजीवी, अर्थात ये वो वाला एरा था, महाकल्प था, जहां पर नए जीव जंतु उत-, विका-, उनकी उत्पत्ति हो गई थी और उनका विकास भी हो रहा था, जिसमें हम भी शामिल हो जाते हैं। अब सेनोजोइक काल पे ही हम हिमालय की उत्पत्ति और विकास को होते हुए देखते हैं, तो इसलिए हमने इसे क्या कहा, तृतीयक काल में बने होने के कारण यह एक नवीनतम पर्वत श्रृंखला का उदाहरण है। लेकिन अगर आप अरावली की बात करें, अगर आप सतपुड़ा की बात करें, अगर आप विंध्यन की बात करें या फिर विश्व के अन्य पर्वतों की बात करें जैसे रॉकीज हो गया, एंडीज हो गया, तो ये किस प्रकार के पर्वत है, तो ये पुराने हैं, ये प्राचीन पर्वत श्रृंखलाओं के उदाहरण है। तो हिमालय की एक खास बात आप पकड़ लीजिए कि ये नवीनतम पर्वत श्रृंखला है और इसका नवीनतम वाला विशेषता बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कब? जब आप अपवाह तंत्र पढ़ेंगे, जब आप मृदा पढ़ेंगे और बहुत सारी जानकारी जब आप पढ़ेंगे तब आप पाएंगे कि इसके नवीनतम होने के कारण हमें कुछ विशेष प्रकार की भौगोलिक स्थिति बनते हुए दिखती है भारत के भूगोल में। अब नवीनतम के साथ साथ मैंने एक और पॉइंट कहा कि यह उच्चतम पर्वत श्रृंखला का भी उदाहरण है, यह हाईएस्ट माउंटेन सीरीज का उदाहरण है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एवरेस्ट। कहां पर है? हिमालय पर, नेपाल में स्थित है ये। और इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है? तो लगभग साढ़े आठ किलोमीटर या फिर साढ़े आठ हजार मीटर की ऊंचाई पर लगभग लगभग आपको ये माउंट एवरेस्ट देखने को मिलता है। तो सबसे नवीनतम के साथ साथ में सबसे उच्चतम पर्वत श्रृंखला का भी उदाहरण है हिमालय।
अब सबसे उच्चतम क्यों, तो उसके पीछे का आधार भी क्या है, नवीनतम। देखिए, जब भी कोई भू आकृति बनती है तो उसके जन्म से लेकर उसके मैच्योर होने तक की कहानी होती है। जब उसका जन्म होता है, जन्म होने के बाद जब वह अपने चरम सीमा पर पहुंचता है तब बहुत ऊंचे होते हैं, बहुत विशाल होते हैं। फिर उसके बाद समय के साथ साथ में कभी पवनों के बहाव के कारण, कभी अपवाह तंत्र के बहाव के कारण, तो कभी जलवायु के कारण उसमें अपरदन होता है, इरोजन होता है, और उसके बाद वो टूटते हैं, जिसे हम वेदरिंग कहते हैं। और वो जो टूटे हुए कण होते हैं उस स्थल आकृति के, ये बह जाते हैं किसी एजेंट के माध्यम से, नदी के पानी के माध्यम से, बरसात के पानी के माध्यम से, विंड के एजेंट के माध्यम से ये बह जाते हैं और कहीं पर जाके इनका डिपोजिशन हो जाता है, निक्षेपण हो जाता है। तो धीरे धीरे क्या होती है, फिर इनकी हाइट कम होने लगती है। लेकिन जब ये नवीनतम आयु पर होते हैं, जब अपने चरम सीमा पर होते हैं, तब इन स्थल आकृतियों का आकार काफी बृहद होता है, काफी बड़ा होता है। लेकिन समय के साथ साथ में अपरदन के कारण, इरोजन के कारण, डिपोजिशन के कारण इनकी ऊंचाई भी धीरे धीरे क्या होने लगती है, कम होने लगती है। उदाहरण के लिए आप अरावली पर्वत श्रृंखला को इस तरीके से देख सकते हैं कि एक काल पर अरावली बहुत ही ऊंचा था, बहुत ही विशाल था, और आज जो हम अरावली देखते हैं वह एक अवशिष्ट भाग है, रेसिड्यूअल माउंटेन है, अर्थात बचा खुचा पर्वत है, क्योंकि इतने लंबे समय अवधि के कारण उसमें वेदरिंग हुआ, इरोजन हुआ, और अब उसका बचा खुचा भाग ही भारत के भूभाग में हमें उपस्थित दिखता है। तो चलिए चौथे पॉइंट को हमने यहाँ पर समझ लिया कि क्यों हमने इसे नवीनतम कहा। अब ये भी ध्यान रखिए कि ये मैंने जो पॉइंट लिखे हैं, मैंने पूरा का पूरा बुक छापने के बारे में नहीं सोचा कि पूरे बुक के कंटेंट को या फिर बहुत सारी चीजों को यहाँ पर लिख दिया जाए। मैंने सिर्फ कीवर्ड का इस्तेमाल किया है। ये वो कीवर्ड है जिसको लिखने से आपको मार्क्स मिल जाएंगे। अब इसके आगे और पीछे की कहानी को आपको जोड़ना है। जैसे मैंने लिख लिया कि नवीनतम एवं उच्चतम, तो क्या सिर्फ इतना ही लिख कर आएंगे? तो नहीं, आप अपने आंसर पर लिखेंगे कि हिमालय नवीनतम पर्वत श्रृंखला है क्योंकि इसकी उत्पत्ति एवं विकास सेनोजोइक महाकल्प के टर्शियरी युग पर हुआ है या तृतीयक युग पर हुआ है। तो ये जानकारी आपको एड ऑन करनी है। मैं कीवर्ड बता रहा हूं, आपको एक दिशा दे रहा हूं, उस दिशा को आधार लेकर आपको एक मार्ग पकड़कर चलते जाना है। उसके आगे पीछे की कहानी के लिए ही मैंने आप लोगों से आग्रह किया है कि वीडियो बहुत ही ज्यादा कंसंट्रेटेड फॉर्मेट में देखिएगा, बहुत ही केंद्रित होकर देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नवीनतम समझ गए, उच्चतम जब बताओगे तब क्यों क्या बताओगे कि उच्चतम पर्वत श्रृंखला। उदाहरण के तौर पर अगर आप माउंट एवरेस्ट नहीं लिखे तो उच्चतम कैसे बता पाए? जब भी हम कोई एक बात करते हैं और उस बात के पीछे में हम तथ्य देते हैं, तब उस विचार का, उस बात का हम गंभीरता बढ़ा देते हैं, उसका भार बढ़ा देते हैं। जैसे मैंने कह दिया उच्चतम, अब उच्चतम तो मतलब कैसे उच्चतम, तो आपने एक तथ्य दिया कि उच्चतम क्यों, क्योंकि इसी पर्वत श्रृंखला पर हमें माउंट एवरेस्ट स्थित दिखता है, स्थित है यहाँ पर माउंट एवरेस्ट। तो जब आपने ये फैक्ट दिया तब आप अपने इस बात को, उच्चतम वाले बात को आपने क्या कर दिया, भार दे दिया, गंभीरता दे दी। तो फैक्ट इसलिए इंपॉर्टेंट होते हैं कि जब भी हम कोई एक बात रखते हैं, कोई एक विचार रखते हैं और उस विचार को सपोर्ट करते हुए, उसका समर्थन करते हुए कुछ अगर हम तथ्य रख देते हैं तो आपकी बातों में भार बढ़ जाता है और दूसरों की तुलना पर आपको मार्क्स ज्यादा मिलते हैं और ये बहुत जरूरी है। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं अगर आपको बताना चाहूं तो देखिए, दो छात्र आकर मुझसे मिलते हैं और बोलते हैं कि सर मैं बहुत ही मेहनत कर रहा हूं, मेंस की तैयारी बहुत ही जी जान लगाकर कर रहा हूं। मैंने पूछा कि अच्छा कैसे आप तैयारी कर रहे हैं, तो दोनों छात्रों का समान जवाब था कि सर सुबह उठकर मैं तैयारी करता हूं, सुबह उठकर मैं पढ़ता हूं क्योंकि सुबह माइंड फ्रेश होता है। तो मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, अगर आप लोग सुबह उठकर अगर तैयारी कर रहे हैं, माइंड फ्रेश होता है, साइंटिफिकली प्रूव्ड है ये, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो एक व्यक्ति कहा, दोनों ने कह दिया कि सुबह उठता हूं, लेकिन एक छात्र ने कह दिया कि सर मैं सुबह पांच बजे से उठकर पढ़ता हूं। तो अब ये बताइए कि एक दोनों ही व्यक्तियों ने क्या कहा था कि मैं सुबह उठकर पढ़ता हूं। एक ने सिर्फ सुबह लिखकर आगे बढ़ गया, सुबह बोलकर आगे बढ़ गया, एक ने तथ्य दे दिया कि सुबह पांच बजे उठकर मैं पढ़ता हूं। तो अब मुझे अगर दोनों की मेहनत का आकलन करना होगा, दोनों के सुबह उठकर पढ़ने की तैयारी के मेहनत पर अगर बात करनी होगी, तो मुझे किस पर ज्यादा बात करने का मन करेगा, किस पर विश्वास होगा? उस व्यक्ति पर जिसने मुझे कह दिया कि मैं पांच बजे उठकर पढ़ता हूं, क्योंकि उसकी बात पर मुझे भार दिखा, मुझे एक तथ्य मिला कि ये सुबह उठकर पढ़ता है, मतलब कितना सुबह उठकर पढ़ता है, तो पांच बजे। हो सकता है दूसरा छात्र सुबह चार बजे से उठकर पढ़ रहा हो या फिर रात भर वो सोया ही ना हो, लेकिन क्योंकि दूसरे छात्र ने पांच बजे का तथ्य दे दिया, इसलिए उसकी बात में मुझे ज्यादा भार दिखा, ज्यादा गंभीरता दिखी, तो मेरे दिमाग में, मेरे ब्रेन में उसको लेकर एक सकारात्मक चित्र बना कि ये सुबह सुबह पांच बजे उठकर मेहनत कर रहा है, तैयारी पे जरूर इस बच्चे का क्या होगा, एग्जाम क्लियर होगा। अगर मैं थोड़ा सा और इसके पीछे अपना इनपुट दे दूं और मेहनत अगर मैं इसके पीछे कर दूं तो इसका पास होना सुनिश्चित है। तो इस प्रकार से आप समझ गए होंगे इस उदाहरण के आधार पर कि कोई भी जब आप बात करते हैं, कोई भी आप विचार रखते हैं, तो उसके लिए तथ्य देना बहुत ही जरूरी हो जाता है। आपकी बातों को वो क्या करता है, भार देता है। आगे बढ़ते हैं और पांचवी विशेषता पर जाते हैं और बात करते हैं कि वलित पर्वत है। वलित पर्वत, फोल्डेड माउंटेन। वलित पर्वत क्या होता है, तो इसे हम समझेंगे कब, जब उत्पत्ति विकास। लेकिन मैं आपको बता दूं, जब दो प्लेटें, दो भूपर्पटियां आपस में जब टकराती हैं, इस प्रकार से जब उनका क्या होगा, कोलिजन होगा। अभिसारी प्लेटें अर्थात कन्वर्जेंट प्लेट, ऐसे प्लेटें जो आकर कन्वर्ज होने वाली हैं, जब ये टकराती हैं तो इनके बीच का जो हिस्सा है वो संपीड़न बल या कंप्रेशन फोर्स के कारण में क्या होता है, मुड़ जाता है। क्या होता है, ऐसे आकर टकराई और ऐसे मुड़ गई, क्या हो गए, फोल्ड हो गए। और इस उठे हुए भाग को आपने क्या कह दिया, पर्वत। और कैसे इनका ये उठान हुआ है, तो इनका उठान हुआ है वलन की प्रक्रिया के द्वारा, फोल्डिंग के कारण। तो इसलिए आप हिमालय को क्या कह रहे हैं, वलित पर्वत का उदाहरण है। अब इस बात को आप आगे तथ्य के आधार पर कैसे सही साबित कर पाएंगे, तो आप बताएंगे कि भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराव के कारण टेथिस सागर के भूसन्नति का उत्थान होता है, जो कि एक वलन की प्रक्रिया के द्वारा निर्मित हुआ है। इसी आधार पर हम इसे क्या कहते हैं, यह एक वलित पर्वत का उदाहरण है या फिर it is an example of folded mountain. चलिए पांचवी विशेषता के बाद छठवीं विशेषता पर हम बात करते हैं और हम क्या देखते हैं कि यह धनुषाकार आकृति दिखाता है हमें। धनुष आपने देखा होगा, लॉकडाउन टाइम पीरियड पर आपने रामायण और महाभारत देखा होगा तो आपने बहुत सारे धनुष देखे होंगे और नाना प्रकार के आपने तीर भी देखे होंगे। कोई तीर चार में विभाजित होता है तो कोई तीर सांप में विभाजित होता है तो कोई तीर भाला में विभाजित हो जाता है। अलग अलग प्रकार के आपने तीरों को भी देखा होगा। तो उसी लॉकडाउन के टाइम पर आपने धनुष का आकार भी देखा होगा। तो धनुष का आकार आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। क्लियर है? धनुष का आकार कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा या फिर धनुष का आकार कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। अब बात यह आती है कि धनुषाकार में तो हमें हिमालय देखने को मिल रहा है, लेकिन ऐसा वाला धनुषाकार है कि ऐसा वाला धनुषाकार है, तो ये ऐसा वाला धनुषाकार है। तो आप पेपर में ऐसे तो लिख कर आएंगे नहीं कि ऐसा वाला, तो आपको उसके लिए क्या देना पड़ेगा, नाम देना पड़ेगा। और नाम क्या देना पड़ेगा कि उसका जो कन्वेक्स है, उसका जो उन्नतोदर है, वो किस तरफ है, दक्षिण की ओर है, अर्थात भारत की ओर है। तो ये हो गया धनुष और इसका जो कन्वेक्स हो गया ये किस तरफ है, दक्षिण की ओर हो गया या फिर भारत की ओर इसका कन्वेक्स हमें देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से आप अपनी बातों को रखाएंगे कि इसका जो धनुषाकार आकृति है, उसका जो उत्तल है, उसका जो कन्वेक्स है वो कहां पर है, तो वह है दक्षिण की ओर। अब बात यह आती है कि ऐसा हुआ क्यों, तो इसके पीछे की कहानी ये है, जब आप हिमालय की उत्पत्ति देखते हैं तो हम देखेंगे कि ऐसे एक यूरेशियन प्लेट था जिसमें भारतीय प्लेट आकर क्या होता है, टकराता है। ये हो गया भारतीय प्लेट, लगभग सात करोड़ वर्ष पूर्व ये टकराने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। अब ये भारतीय प्लेट की जो मूवमेंट है, जो इसकी दिशा है, गतिमान की जो दिशा है, यह उत्तर की ओर थी, लेकिन थोड़ा सा टिल्ट था किस तरफ, पश्चिम से पूर्व की ओर। तो जब भारत टकराता है तो जाहिर सी बात है कि कॉमन सेंस के आधार पर आप समझ गए होंगे कि भारत का पश्चिम वाला भाग, वेस्ट वाला भाग पहले टकराएगा। क्लियर है? वेस्ट वाला भाग पहले टकराएगा, अर्थात ये वाला भाग टकरा गया और टकराने के बाद जब तक यूरेशियन प्लेट में ये अंदर घुस रहा था, काफी दिनों बाद फिर क्या होगा, ये पूर्व वाला भाग आकर इस यूरेशियन प्लेट में टकराएगा। क्लियर है? तो पश्चिम वाला भाग पहले टकराता है, पूर्व वाला भाग थोड़े दिनों बाद, थोड़े दिन मतलब ऐसा नहीं है कि दो चार छह महीने बाद, करोड़ों सालों बाद आकर यह क्या होगा, टकराएगा। अब इसमें खास बात यह हो गई कि जब हम भारत का पश्चिम भाग देखते हैं तो इस पश्चिम भाग पर प्रायद्वीपीय भारत पर पहले से ही बड़े-बड़े स्थल आकृतियां थे, जिसे हम क्या कहते हैं, अरावली, जिसे हम कहते हैं विंध्यन, सतपुड़ा। ये कहां पर आपको देखने को मिलेंगे? तो ये भारत के पश्चिम पर आपको देखने को मिलेंगे। तो जब भारत का यह प्लेट आकर टकराता है तो भारत के पश्चिम वाले भाग पर हमें विशाल स्थल आकृतियां दिखती हैं जिनके पास ताकत है। विशाल मतलब उनके पास ताकत है, बल है। और जब आकर यह टकराती हैं तब हमको क्या देखने को मिलेगा कि यह तो एंटर कर गए, अब बच जाता है पूर्व वाला भाग। तो पूर्व वाले भाग पर भी हमें छोटा नागपुर पठार वगैरह देखने को मिलता है, लेकिन मध्य वाले भाग पर हमें कुछ विशेष भू आकृति देखने को नहीं मिलती। तो अब आप ये समझिए कि अगर यहाँ पर अरावली है पश्चिम वाले भाग पर, यहाँ पर छोटा नागपुर पठार जैसा दिख रहा है और यहाँ पर आपको कुछ नहीं दिख रहा है, यहाँ पर आपको नील है, कुछ नहीं है, तब आप क्या देखेंगे कि इन पश्चिम और पूर्व वाले भाग पर स्थल आकृतियां होने के कारण यह यूरेशियन प्लेट में काफी अंदर तक धंस गए, लेकिन जो आपका मध्य वाला भाग था ये उतना एंटर नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर ताकत नहीं है सेंटर पर, यहां पर कुछ विशाल स्थल आकृति नहीं है, इसलिए यहां पर ताकत ना होने के कारण यह उस तरीके से अंदर प्रवेश नहीं करता यूरेशियन प्लेट के, जिस तरीके से पश्चिम और पूर्व वाला भाग एंटर कर जाते हैं। और हम क्या पाएंगे कि यूरेशियन प्लेट का वो वाला भाग ज्यादा अंदर तक यहां पर हमें घुसता हुआ दिखेगा। दोनों कॉर्नर की जो कोण है, जो पॉइंट है, वो अंदर तक घुस गए। बीच वाले भाग पर स्थल आकृति नहीं थी तो वो नहीं घुस पाया, तो इसलिए क्या हुआ, एक धनुष की आकृति बना लिया, और जिसका कन्वेक्स हमें कहां देखने को मिलता है, तो ये देखने को मिलता है भारत के दक्षिण पर। तो इस प्रकार से हमने क्या किया, छह विशेषता देख ली। अब हम बात करते हैं सातवीं विशेषता की। तो सातवीं विशेषता क्या है कि पश्चिम से पूर्व के फैलाव वाले पर्वत श्रृंखला में अगर हम बात करें तो सबसे लंबा पर्वत है। इसके अलावा जो पर्वतों की आप बात करें जैसे यूराल माउंटेन, रॉकीज, एंडीज, इनका जो विस्तार कैसे दिखेगा, तो इनका विस्तार दिखेगा हमें उत्तर से दक्षिण पर। लेकिन हिमालय का विस्तार हमें पश्चिम से पूर्व देखने को मिलता है, और पश्चिम से पूर्व स्थिति पर बने हुए विश्व के सभी पर्वतों में से हिमालय सबसे लंबा पर्वत बनता है। क्लियर है? अब हम बात करते हैं ढाल की। तो दक्षिण की ओर हिमालय का ढाल ज्यादा तीव्र है, ज्यादा स्टीप स्लोप है। तो ये दक्षिण की ओर तीव्र ढाल कैसे हुआ, तो इस पर हम बात करते हैं। जब भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट का टकराव हो रहा था, आप इसे समझ लीजिए, ये यूरेशियन प्लेट है और ये है आपका इंडियन प्लेट।
इंडियन प्लेट आगे बढ़ रहा था किसके तरफ? यूरेशियन प्लेट की तरफ। अब यहां पर जो सक्रिय प्लेट है, जो एक्टिव प्लेट है, वो यूरेशियन प्लेट है क्या? नहीं, वह है इंडियन प्लेट। देखिए, दो प्लेट की टकराव जब होती है तो या तो दोनों सक्रिय होते हैं, दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे होते हैं, या फिर एक निष्क्रिय होता है, एक सक्रिय होता है, अर्थात एक प्लेट अपने जगह पर यथास्थिति बनाए हुए खड़ा हुआ है और दूसरा प्लेट क्या होता है, उस प्लेट से आकर टकरा जाता है। तो जो प्लेट आकर टकराता है उसे हम क्या कहेंगे? सक्रिय प्लेट। तो जब इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट का जब टकराव हुआ तब यहां पर हम देखते हैं कि इंडियन प्लेट सक्रिय प्लेट की भूमिका अदा कर रहा था, अर्थात वो इंडियन प्लेट था जो आकर यूरेशियन प्लेट से टकराया था। यूरेशियन प्लेट को तो कुछ पता भी नहीं था कि कौन आकर मुझसे टकराने वाला है। तो जब यहां पर सक्रिय प्लेट इंडियन प्लेट हो जाता है, दूसरा कारण ये कि यूरेशियन प्लेट एक बहुत बड़ा प्लेट था, इंडियन प्लेट एक छोटा प्लेट था यूरेशियन प्लेट की तुलना पर। तो ये दो आधारों पर हमें ये ढाल तीव्र होते हुए दिखेगा। कैसे? अब आप इस मेरे हाथ की मुद्रा पर जरा नजर डालिए, ठीक है। ये यूरेशियन प्लेट है, ये इंडियन प्लेट है। इंडियन प्लेट आकर टकराता है, टकराने के साथ साथ में ये कमजोर है। ये कमजोर कैसे? तो छोटा है, हालांकि डेंस है ये, ये घनत्व इसकी ज्यादा है, भारी है, लेकिन ये छोटा है। तो जब ये आकर यूरेशियन प्लेट से टकराता है तो सक्रिय होने के कारण यहां पर इसके साउथवर्ड डायरेक्शन से, ये हो गया इसका साउथवर्ड डायरेक्शन, दक्षिण वाला जो भाग है, यहां से इसे फोर्स मिलने लगता है। तब हम क्या देखेंगे कि फोर्स मिलने के कारण ये कुछ इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा और यूरेशियन प्लेट भी उठेगा, लेकिन उतना तीव्र ढाल से नहीं उठेगा। तब आप क्या देख रहे हैं कि ये वाला जो भाग है, यहां पर इस डायरेक्शन से फोर्स लगने के कारण हमें जो ये ढाल देखने को मिला दक्षिण की ओर या फिर भारत की ओर, ये ढाल हमें क्या देखने को मिला? तीव्र ढाल देखने को मिला या फिर स्टीप स्लोप देखने को मिला। एक बार फिर से आप ध्यान दीजिए कि आप क्या बताएंगे कि जब भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट का टकराव होता है तो भारतीय प्लेट सक्रिय प्लेट था। सक्रिय प्लेट हो जाने की वजह से भारतीय प्लेट के दक्षिण से संपीड़न बल लगता है, कंप्रेशन फोर्स लगता है, जिस कारण से दक्षिण वाले भाग पर अधिक तेज मोड़ देखने को मिलता है और उसकी ढाल तीव्र हो जाती है या फिर उसका स्लोप स्टीप हो जाता है। तो इस आधार पर हम ये बता ले गए कि क्यों हिमालय का जो दक्षिण वाला भाग है उसकी जो ढाल है वो क्या है, तीव्र है। जो लास्ट यहां पर विशेषता है वो लास्ट विशेषता क्या है कि भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट जब टकराता है तब हमें हिमालय बनता हुआ दिखता है और उसी आधार पर हमें यहाँ की नदियां पूर्ववर्ती बनते हुए दिखती है। पूर्ववर्ती अर्थात एंटीसीडेंट रिवर सिस्टम। अब ये पूर्ववर्ती को आसान शब्दों में अगर बता दूं तो नदियों का मार्ग बदलता नहीं है। भू आकृतियां जिस जगह पर नदी के मार्ग जो है उस मार्ग पर भू आकृतियां बदलते रहती हैं, लेकिन नदियां भू आकृतियों के कारण अपना मार्ग नहीं बदलती। जो भी भू आकृति उसके सामने आती है उसे काटते हुए चीरते हुए वो आगे निकल जाती है। जैसे कि अगर हिमालय की उत्पत्ति की कहानी जब हम समझेंगे तब हम ये पाएंगे कि भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराव से वलन की प्रक्रिया से हमें फोल्डेड माउंटेन हिमालय बनता हुआ दिखता है। लेकिन भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट के मध्य में एक संकीर्ण उथला जलमग्न क्षेत्र था जिसे हम टेथिस सागर कहते हैं। क्लियर है? और यही टेथिस सागर के अलग-अलग धाराएं विभाजित होकर हमें आगे चलकर हिमालय की नदियों के रूप में देखने को मिलती हैं। अब ये जो पानी था ये क्या था? यह पानी पहले से वहां पर प्रभावित हो रहा था। अब हिमालय यहां पर ऊपर उठने लगता है। अब हिमालय यहां पर क्या होगा? उत्थान होगा। लेकिन नदियों का जो अपरदन है, इस लाइन को आप ध्यान से सुनिएगा कि नदियों का जो अपरदन है, इरोजन बाय रिवर जो है, उसकी जो दर है, उसकी जो रेट है, वो ज्यादा तेज है किसके? हिमालय के उत्थान के दर से। एक बार फिर से बता दूं कि जितनी तेजी से, जितने तेजी से हिमालय ऊपर उठ रहा है, उससे ज्यादा तेजी से हिमालय के ये नदियां क्या कर रही हैं, काटते हुए चल रही हैं। तो इनका जो अपरदन का दर है, जो इनका रेट ऑफ इरोजन है, वो हिमालय के अपलिफ्टमेंट से ज्यादा है। तो हिमालय उठता जाएगा, वो एक अपनी कहानी अपने समय के अनुसार ये ऊपर उठता जाएगा, लेकिन नदियों का रेट ज्यादा है तो वो उसे क्या करते जाएंगी, चीरते जाएंगी। तो ये जो हिमालय पर्वत है ये नदियों के लिए किसी प्रकार की भौगोलिक अवरोध, बैरियर की तरह काम नहीं कर पाएगा और नदियां अपना मार्ग बनाए जाएंगी, इनको चीरते हुए निकल जाएंगी। तो अब बात आती है कि ऐसा कैसे हो गया। तो देखिए, मैंने आपको क्या बताया कि हिमालय क्या है, एक नवीनतम पर्वत श्रृंखला है, अर्थात इसके जो कण हैं वो अभी मजबूत नहीं हुए, ठोस नहीं हुए। ठोस नहीं होने का कहने का मतलब क्या है कि अभी यहाँ पर जो एजेंट है, मैंने आपको एजेंट के बारे में बताया था, जैसे नदियों का पानी, बरसात का पानी या फिर पवने। तो ये जो नदियों का पानी है ये एक प्रकार का एजेंट है और हिमालय एक नवीनतम पर्वत है, तो वो अभी कठोर नहीं हुआ है, तो इसके जो कण है उसको आसानी से तोड़ा जा सकता है, आसानी से बहाया जा सकता है। तो इसलिए इनका इरोजन फास्टर रेट में नदियां कर रही थी, हिमालय का उत्थान हो रहा था और नदियां इनको चीरते हुए निकल जा रही थी। इसीलिए हम यहाँ की नदियों को क्या कहते हैं कि ये पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र है, एंटीसीडेंट रिवर सिस्टम है। पूर्ववर्ती कहने का तात्पर्य क्या कि जो नदियों का मार्ग था वो भू आकृति के आने के बावजूद भी मार्ग बना रहा, अर्थात जो नदी का मार्ग है वो भूभाग के पूर्व से है, पूर्ववर्ती अर्थात पूर्व से है। ठीक है, क्लियर हो चुका होगा। ठीक, इसके साथ ही यहाँ की नदियों के खास बात यह है कि यहाँ की जो नदियां होंगी यह सदा नीरा होंगी, ठीक है, पेरेनियल होंगी, सदा नीरा होंगी।
सदा नीरा कहने का मतलब क्या, आप इसे बारहमासी नदियां भी कह सकते हैं। ऐसी नदी जिनमें पानी साल के बारह महीने पर हो उसे आप सदा नीरा कहेंगे। ऐसा क्यों? तो सदा नीरा होने के पीछे का कारण क्या कि जब बरसात का मौसम होता है या फिर मानसून होता है तब वर्षा से क्या होते हैं, यहाँ पर जल चला आता है। लेकिन जब मानसून नहीं होगा, गर्मी का टाइम आ जाएगा, बरसात नहीं हो रही है, तब हिमालय के हिमानियों के पिघलने से, ग्लेशियर्स के मेल्ट होने से, हिमनदों के पिघलने से इन नदियों पर पानी चला आता है। तो जब बरसात होगा, वर्षा होगी तो वर्षा से पानी आएगा, और जब वर्षा नहीं हो रही होगी तब हिमनदियों के पिघलने से इसमें पानी चला आएगा। इसलिए यहाँ की जो नदियां होती हैं उसे हम क्या कहते हैं, सदा नीरा नदियां कहते हैं। एक और खास बात यहाँ की नदियों के बारे में आपको जान लेनी चाहिए इसी समय पर, और वह यह है कि यहाँ की नदियों के पास में बल बहुत ज्यादा होता है, ताकत बल ज्यादा होता है। अब इसका क्या मतलब? तो एक तो कारण यही होगा क्या कि यह सदा नीरा है, अर्थात इसमें पानी की मात्रा काफी अच्छी देखने को मिलेगी। पानी की मात्रा क्या होगी, अच्छी देखने को मिलेगी, क्योंकि साल भर उसमें पानी आ रहा है। दूसरा यहां पर कारण क्या बनता है बल का, वह बनता है हिमालय का ढाल। हमने ढाल के बारे में क्या देखा कि हिमालय का जो ढाल है वो दक्षिण की ओर ज्यादा तीव्र है। तो जरा आप विजुअलाइज कीजिए, समझने का प्रयास करिए कि जब एक स्टीप स्लोप से, तीव्र ढाल से कोई नदी बहते हुए आएगी तो पोटेंशियल एनर्जी या फिर ग्रेविटेशन के कारण उसके पास में ताकत काफी ज्यादा हो जाएगी, और खासकर ये ताकत तब और ज्यादा हो जाएगी जब वो भूभाग जिससे ये प्रभावित हो रही है वो क्या है, नवीनतम है। तो पानी की मात्रा ज्यादा भी है, साथ ही साथ नवीनतम पर्वत से ये बह रही है, और ग्रेविटी का इस पर ताकत भी दिख रहा है क्योंकि ये जो स्लोप है, जो ढाल है वो तीव्र है, तो इनके पास ताकत ज्यादा होती है। ताकत ज्यादा होगी तो और इरोजन करते हैं, और इरोजन करेंगे अर्थात और ये भूभाग को काटेंगे, महा महा खड्ड बनाएंगे जिसे आप गॉर्ज भी कहते हैं। तो हिमालय में हमें गॉर्ज भी देखने को मिलता है। उसके पीछे कारण क्या, नदियों के पास में ताकत। ताकत कैसे आई? तो जल मात्रा और हिमालय के नवीनतम होने के साथ साथ उसका दक्षिण की ओर तीव्र ढाल। तो इस तरीके से हमने ये नौ विशेषता हिमालय के बारे में जान ली। अब आप लोग रिकॉल करें कि मैंने क्या कहा था, क्वेश्चन बताया था कि हिमालय की विशेषताओं का वर्णन करें, और अब आपके पास नौ पॉइंट है, नौ कीवर्ड हैं। इस नौ कीवर्ड के आधार पर आप अपने आंसर्स कैसे भी लिख सकते हैं, चाहे वो दो नंबर पर आए, चार नंबर पर आए, दस नंबर पर आए, आठ नंबर पर आए, आप इन कंटेंट के आधार पर आप अपने आंसर लिख सकते हैं। देखिए यहां पर मैंने कीवर्ड देने का प्रयास किया है, इसके आगे और पीछे की कहानी आपको जोड़नी होगी, और आप इसके साथ ही साथ पेन कॉपी लेकर इसको लिखते जाइए, क्योंकि जब आप इसे लिखते जाएंगे ए फोर साइज के पेपर पर आप इसे लिखकर कलेक्ट करते जाएंगे तो ये सिनॉप्सिस बनेगा, जिसे आखिरी में मेंस के एग्जाम के एक सप्ताह पूर्व रिवीजन करने के लिए आप इस्तेमाल करेंगे। तो इसलिए साथ ही साथ आप क्या करते जाइए, सिनॉप्सिस बनाते जाइए, आप आंसर लिखते जाइए, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर है? तो ये हो गई हिमालय की विशेषता, हमने समाप्त कर ली।